नमस्कार, गार्डनिंग चैनल में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि आप घर पे केले के पौधे को मतलब banana tree को कैसे ग्रो कर सकते हैं और साथ में आपको बताऊंगा कि आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए अगर आप, आप अपने घर पे केले का पौधा ग्रो करना चाहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज हम जो अपना केले का पौधा उगाएंगे वो इस सक्कर से उगाएंगे। ये आप देख सकते हैं, सक्कर मतलब कि जो बड़ा प्लांट होता है उसके साथ में एक छोटा सा प्लांट उग जाता है, उसे हम सक्कर बोलते हैं। तो आज हम इसकी मदद से एक बनाने का पेड़ उगाएंगे। तो हमें सबसे पहले इस जो छोटा पौधा है इसे उखाड़ लेना है, जैसे आप वीडियो में देख रहे हैं। एक बात का ध्यान रखना है कि हमें इस पौधे को जड़ों में से उखाड़ना है। और जब तक हम इस छो-, छोटे पौधे को निकाल रहे हैं तो उससे पहले मैं आपको पौधे के बारे में थोड़ी जानकारी दे देता हूँ। तो केले के प्लांट को हमें छाँव में नहीं लगाना, तो इसे हम धूप में लगाएंगे। और हमें इसके लिए एक फीट का गड्ढा खोदना है। और पौधा लगाते समय आप उसमें 100 ग्राम नाइट्रोजन फास्फोरस का इस्तेमाल करना है। आप चाहे तो गोबर खाद का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और केले के पौधे को भरपूर मात्रा में नाइट्रोजन, फास्फोरस एंड पोटाशियम की ज़रूरत पड़ती है। तो हमें एक महीने में 100 ग्राम से लेके 200 ग्राम तक आप इसमें फर्टिलाइज़र डाल सकते हैं। पानी डालने के बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा कि गर्मियों में आप एक दिन छोड़ के पानी डाल सकते हैं और सर्दियों में एक हफ्ते में एक बार। लेकिन साथ में आपको जो अपनी सॉइल को चेक करते रहना है कि अगर वो, अगर मिट्टी है जो वो सूख चुकी है तो उसमें आप पानी डाल सकते हैं। और अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप किन चीज़ों से पता कर सकते हैं कि आपके पे-, केले के प्लांट को नाइट्रोजन की कमी है। अगर आप अपने पौधे में देखें कि आपकी जो पत्तियां हैं वो पीली पड़ चुकी हैं तो इसका मतलब है कि आपके पौधे को नाइट्रोजन की ज़रूरत है। और अगर केले के पत्तियां को, पत्तियां सूख रही हैं जहाँ टूट रही हैं तो इसका मतलब कि आपके पौधे को पोटाशियम की कमी है।
तो जैसे कि मैं आपको बता ही चुका हूँ कि आप मैं महीने में 100 ग्राम तक छोटे पौधे को फर्टिलाइज़र डाल सकते हैं, नाइट्रोजन, पोटाशियम एंड फास्फोरस। तो ये आप देख सकते हैं कि मैंने अपने जो पौधे को वो निकाल लिया, इसकी रूट्स आप देख सकते हैं। तो इसे हम शक्कर बोलते हैं। तो इसे हमने जड़ों में से उखाड़ा है और अब हम अपने पौधे को धूप में लगा लेंगे। तो जैसे कि मैं आपको पहले बता ही चुका हूँ कि उसके लिए हमने एक गड्ढा खोद लेना है। उसमें आप चाहो तो काऊ डंग का इस्तेमाल कर सकते, मतलब गोबर खाद डाल सकते हो, लेकिन मैं अपने ये खेत में लगा रहा हूँ तो उसमें पहले से ही फर्टिलाइज़र हैं। फर्टिलाइज़र के बारे में मैं आपको वीडियो में बता चुका हूँ कि 100 ग्राम तक आप फर्टिलाइज़र डाल सकते हैं। और गर्मियों में मैं आपको बता चुका हूँ कि आप हर रोज़ भी पानी डाल सकते हैं, लेकिन पहले आप अपनी मिट्टी चेक कर लें कि वो सूख तो नहीं गई है। और सर्दियों में हफ्ते में सिर्फ एक बार ही इसमें आप पानी डालें, क्योंकि सर्दियों में अपना जो केले का पौधा है वो बढ़ता नहीं है, मतलब ग्रो नहीं करता। अगर आप अपने पौधे को घर में लगा रहे हैं तो पौधा लगाने के समय आप उसमें फर्टिलाइज़र ज़रूर ऐड करें, पोटाशियम ज़रूर डालें उसमें। और इस पौधे को ग्रो होने के लिए लगभग 9 से 15 महीने लग सकते हैं। और अगर आपका कोई सवाल है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं और जाते-जाते मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।